नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel biology extra में। दोस्तों फिर हाजिर हूं मैं आपके लिए एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ। और आज का हमारा टॉपिक है true और false. True और फॉल्स, भाई इससे तो टॉपिक स्पष्ट नहीं हो रहा है, फिर ऐसा क्या है भाई? आज हम जानने वाले हैं ट्रू और फॉल्स fish कि वास्तविक मछली और मिथ्या मछली क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। इससे रिलेटेड प्रश्न जो है नीट की एग्जाम या अन्य compitition Exam में जरूर आते हैं। तो समझने की बात है कि वास्तविक मछलियां क्या है और मिथ्या मछली क्या है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जिन बातों पर चर्चा करेंगे, हम सबसे पहले जानने की कोशिश करेंगे कि मत्स्य वर्ग क्या है, मत्स्य क्या है, इसको जानने की कोशिश करेंगे, इसके लक्षणों को जानने की कोशिश करेंगे। फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि मत्स्य वर्ग अर्थात मछलियां जो है अन्य मिथ्या मछलियों से किस प्रकार से भिन्न है, मिथ्या मछलियों से किस प्रकार से भिन्न है। और फिर हम जानने की कोशिश करेंगे इन मिथ्या मछलियों के डायग्राम को देखने की कोशिश करेंगे, मिथ्या मछली के चित्रों को देखने की कोशिश करेंगे और फिर लास्ट में हम देखेंगे trick कि इनको कैसे याद रखें, इसके लिए एक छोटा सा जो है वो trick भी हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि मछलियां क्या कहलाती है, मत्स्य क्या कहलाते हैं। भाई सीधी सी बात है कि जब भी आप किसी से पूछेंगे तो वह यही कहेगा कि वे जीव या वे जंतु जो जल में रहते हैं मछली कहलाते हैं। लेकिन बहुत सारे जीव जल में रहते हैं, तो क्या सारे के सारे मछली है? नहीं ना। ऐसे जलीय जंतु जिनका शरीर शल्क के द्वारा ढका हुआ हो, ऐसे जलीय जंतु जिनका शरीर शल्क के द्वारा ढका हुआ हो, जिनमें श्वसन करने के लिए गलफड़े, प्रचलन करने के लिए पंख फिन्स, संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए बार्बल्स पाए जाते हैं तथा जिनकी त्वचा चिपचिपी होती है, ऐसे जंतु मछली कहलाते हैं। ऐसे जंतु मछली कहलाते हैं। अगर हम एक शॉर्ट में मछली का एक डायग्राम देखें तो हम कुछ इस तरह से बना सकते हैं मछली का डायग्राम। तो आप ये देख रहे हैं, ये इस प्रकार से ये मछली का डायग्राम हो गया। यहां पर अगर हम बात करें तो हम क्या देखते हैं कि ऐसे जलीय जंतु जिनका शरीर शल्क के द्वारा ढका हुआ, ये आप देख रहे हैं मैं जो चीज बना रहा हूं ये शल्क है। इसके बाद जिनमें श्वसन करने के लिए ये वाला जो हिस्सा होता है अपर कुलम वाला रीजन, यहां पर गिल्स पाए जाते हैं। श्वसन करने के लिए इनमें गलफड़े पाए जाते हैं। प्रचलन करने के लिए इनमें फिन्स पाए जाते हैं, पंख पाए जाते हैं, तथा संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए यहाँ पर बार्बल्स पाए जाते हैं, मूंछ पाई जाती है। ऐसे जंतु ही मछली कहलाते हैं। फिर अब देखते हैं कि मत्स्य अन्य मिथ्या मछलियों से किस प्रकार से। देखिए जितनी भी मछलियां हैं, जितनी भी वास्तविक मछलियां हैं, वो सारे के सारे मत्स्य वर्ग की सदस्य हैं। वो सारे के सारे किसकी सदस्य है? मत्स्य वर्ग की सदस्य है। और ये जो मत्स्य वर्ग है कॉर्डेटा का एक वर्ग है, कॉर्डेटा का एक समूह है। अब कॉर्डेटा कॉर्डेटा के अंतर्गत जो जंतु पाए जाते हैं उनमें तीन लक्षण पाए जाते हैं: नोटोकार्ड की उपस्थिति, नर्व कार्ड की उपस्थिति और फेरेंजियल गिल स्लाइट की उपस्थिति। फेरेंजियल गिल स्लाइट की उपस्थिति जीवन की किसी ना किसी अवस्थाओं में ये पाए जाते हैं। यदि ये किसी जंतु में नहीं है तो वो कॉर्डेटा का नहीं हो सकता। तो इसका मतलब यह है कि जितनी मिथ्या मछली है उनमें से व्हेल को छोड़कर सारे के सारे जो है इनवर्टिब्रेट से आते हैं। कॉर्डेटा अर्थात वर्टिब्रेटा और इनवर्टिब्रेट। तो जितनी मछलियां आती है वो किसमें आती है? वर्टिब्रेट में आती है। बाकी जितनी मछली मिथ्या मछली है एक्सेप्ट वेल को छोड़कर, एक्सेप्ट वेल, सारी मछलियां इनवर्टिब्रेट के अंतर्गत आती है। तो चलिए इन मछलियों के सामान्य नाम, वैज्ञानिक नाम और किस संघ में आते हैं इसको जानने की कोशिश करते हैं। तो let's watch हैं वास्तविक मछलियां फॉल्स फिशेस को। इन फॉल्स फिशेस में सबसे पहला नाम है जेली fish, जिसका वैज्ञानिक नाम है ऑरेलिया और यह फाइलम सिलेंट्रेटा का मेंबर है। दूसरा है सिल्वर fish, जिसे लेपिस्मा कहा जाता है और यह आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। तीसरे पे है क्रेफिश और क्रेफिश भी जो है आर्थ्रोपोडा का मेंबर है। जबकि चौथे नंबर पर है कटल fish. कटल fish सीपिया व लोलिगा को लोलिगो को कहा जाता है, जो फाइलम मोलस्का के मेंबर्स हैं। वहीं डेविल fish के रूप में ऑक्टोपस को जाना जाता है, जो फाइलम मोलस्का का सदस्य है। वहीं अगर हम छठवें नंबर की बात करें तो रेजर fish, रेजर fish जो है वो सोलेन को कहा जाता है, जो फाइलम मोलस्का का सदस्य है। तारा मछली, जिसका वैज्ञानिक नाम एस्टेरियास है, जिसे हम सामान्य भाषा में स्टार fish कहते हैं, यह इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है। वहीं पर spiny brittle star, spiny brittle star यह जो आफियोथ्रिक्स कहलाता है और यह इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है।
Spiny brittle star ऑफो ऑफियोथ्रिक्स।
वहीं पर नाइन्थ नंबर पे जो है हैक फिशेस हैं, जि, जिनका वैज्ञानिक नाम मिक्साइन है और यह कॉर्डेटा के साइक्लोस्टोमेटा का मेंबर है। वहीं पर अगर हम वेल की बात करें, वेल मछली की बात करें, ब्लू वेल की बात करें, तो यह मेमेलिया वर्ग का सदस्य है। तो दोस्तों, आपने चित्रों के माध्यम से ये जान लिया कि कौन सी कौन मछली है, अर्थात मछलियों के डायग्राम, उनके सामान्य नाम, उनके वैज्ञानिक नाम और वो किस संघ में आती है, यह आपने जाना। चलिए अब इन मछलियों को किस प्रकार से हम याद रखें, इसको हम जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, मैंने आप लोगों के लिए दो trick यहाँ पर लिखी हुई है। अगर दो trick की बात करें तो इनमें से पहला पहली trick देखिएगा, बड़ा सिंपल सी trick है और बहुत जल्दी याद होने वाली trick है कि तारा जैसी क्रेक व डेविल है रे स्पाइनी। तारा जैसी क्रेक व डेविल है रे स्पाइनी। भाई आ, ये कह सकते हैं कि तारा जैसी है, तारा जैसी आ, मेंटल है, वैसी ही वो आ, डेविल दैत्याकार है, वैसी ही कौन है, रे स्पाइनी। यहाँ पर दो लोगों की तुलना की जा रही है, तो इसी को आधार बनाकर जो है हम अपने trick पर चलते हैं। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, तारा, तारा मतलब तारा मछली, आपको ध्यान रहेगा कि तारा मछली या जिसको हम स्टार fish कहते हैं, ये वास्तविक मछली नहीं है। दूसरे तरफ देखें, जैसी, जैसी जय जेलीफिश, जे से जेलीफिश, सी सी से आ जाता है सिल्वर fish, जिसको हमने पढ़ा था लेपिस्मा। क्रे से, क्रे की अगर हम बात करें क्रेफिश, क क से हम देखते हैं कटल fish, कटल fish. इस व का कोई ना, कोई यूज नहीं है तो इसको हटा देते हैं। डेविल, डेविल fish, है है से अगर आप बात करें है से तो हेग fish, वहीं पर रे की बात करें तो रेजर fish, वहीं पर स्पाइनी की बात करें spiny brittle star, spiny brittle star, ये आपके जो है फॉल्स fish हो गए। कौन कौन से हो गए? तारा मछली, जेलीफिश जिसको ऑरेलिया कहा जाता है, silver fish, crayfish, cuttle fish, devil fish, hag fish, razor fish, spiny brittle star. आपको इनके नाम पर नहीं जाना है, ये वास्तविक मछलियां नहीं है। इन्हीं में एक और चीज मैं थोड़ा सा लिख दूं, वेल मछली, जिसको हम वेल fish अक्सर जो है इसमें धोखा खा जाते हैं। यहां पर यह सबसे बड़ी बात यह है कि ये कॉर्डेट वर्ग से है, लेकिन ये स्तनी स्तनी वर्ग को रिप्रेजेंट करते हैं। कॉर्डेटा संघ की तो है, लेकिन ये स्तनी वर्ग को रिप्रेजेंट करते हैं और स्तनी वर्ग के अंतर्गत उन जीवों को शामिल किया जाता है जिनमें मेमेली ग्लैंड्स और शरीर पर बायल पाए जाते हैं, जो बच्चों को जन्म देते हैं। आपको पहली ही वाली trick पसंद आ गई होगी और इसके आधार पर आप ट्रू और फॉल्स fish को आसानी के साथ जो है डिफाइन कर सकते हैं, अंतर कर सकते हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत उपयोगी होगी। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।